नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। मैं अविनाश लेकर आया हूं देश दुनिया की कुछ पांच अहम बड़ी खबरें। दुबई में यात्री 12 घंटे से भी ज्यादा समय से मुश्किलों का सामना कर रहे हैं। दरअसल दुबई में भारी बारिश के चलते हवाई सेवाओं पर असर पड़ा है। इसके चलते यात्रियों की मुश्किलें काफ़ी बढ़ी हुई है। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट दुनिया का सबसे व्यस्ततम एयरपोर्ट है। शनिवार को भारी बारिश और बाढ़ के कारण कई विमानों की उड़ान में देरी हुई या रद्द कर दिए गए। कई प्लेन के रूट बदल दिए गए। कई फ्लाइट्स में तो 12 से 14 घंटे की देरी हुई है। सोशल मीडिया पर जो वीडियो डाले गए हैं उनमें दिख रहा है कि मकतूम एयरपोर्ट का रनवे पानी में डूबा हुआ है। ज़्यादातर भारतीयों को अमेरिका के लिए आगे की फ्लाइट लेनी है, लेकिन एयरपोर्ट पर पानी के चलते उड़ान बाधित है। एमिरेट्स की ओर से यात्रियों के लिए एडवाइजरी जारी की गई है, जिसमें कहा गया है कि भारी बारिश के चलते उड़ान प्रभावित हो रही है, लेकिन यात्रियों के लिए वैकल्पिक व्यवस्था की जा रही है। पीएम नरेंद्र मोदी आज दूसरे दिन भी कोलकाता में रहेंगे। कोलकाता में पहले दिन राज्य की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से उनकी मुलाकात को लेकर सियासी गलियारे में अटकलों का बाजार बहुत गर्म है। कई जगहों पर पीएम मोदी को विरोध प्रदर्शन का सामना करना पड़ा। शनिवार को प्रधानमंत्री ने ओल्ड करेंसी बिल्डिंग में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि ब्रिटिश शासन और आज़ादी के बाद जो इतिहास लिखा गया है उनमें कई महत्वपूर्ण अध्यायों की अनदेखी की गई है। शनिवार को हावड़ा ब्रिज पर लाइट एंड साउंड सिस्टम का भी उद्घाटन करने के बाद पीएम बेलूर मठ गए। रविवार को वे एक प्रार्थना सभा के साथ साथ वो कोलकाता पोर्ट न्यास के 150वें स्थापना दिवस समारोह में भी हिस्सा लेंगे। जेएनयू कैंपस में 5 जनवरी को हुई मारपीट की जांच कर रही स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम ने व्हाट्सएप ग्रुपों में से सैंतीस लोगों की पहचान कर लेने का दावा किया है। जांच टीम के मुताबिक उसने कथित तौर पर शिक्षकों और छात्रों पर हमला करने वाले WhatsApp group unity against left के 60 सदस्यों में से सैंतीस की पहचान की है। ये दावा किया जा रहा है कि इस समूह के जरिए जेएनयू कैंपस के भीतर मारपीट को अंजाम दिया गया। हालांकि जांच टीम ने यह भी बताया कि जिन सैंतीस लोगों की पहचान हुई है उनमें से 12 ने किसी भी राजनीतिक मोर्चे या समूह में मिले होने से इनकार किया है। जांच टीम इन 36 लोगों से पूछताछ करने या उनका बयान रिकॉर्ड करने के लिए बुला सकती है। भारतीय थल सेना के प्रमुख मनोज मुकुंद नरवणे ने बताया कि पाकिस्तान से लगे सीमा पर छह सैन्य अपाचे लड़ाकू हेलीकॉप्टर तैनात किए जा रहे हैं। शनिवार को दिल्ली में मीडिया से बात करते हुए नरवणे ने कहा कि दिल्ली तैनाती वहां की जाएगी जहां से खतरा ज्यादा होने की आशंका जताई जा रही है। अमेरिका के दक्षिणी हिस्से में आए तेज तूफान और भारी बरसात के चलते कम से कम आठ लोगों की मौत की खबर है। अमेरिका के अलबामा, लुसियाना और टेक्सास में ये मौतें हुई है। तूफान और भारी बारिश के चलते कई हिस्सों में बिजली सप्लाई रोक दी गई है। शनिवार को यहां तेज तूफान आने की आशंका जताई गई थी। तूफान के चलते हजारों लोगों का जीवन प्रभावित हुआ है।
इस खबर में इतना ही। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और citypostlive.com पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ना ना भूलें। धन्यवाद।